हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ 36 full bust और 35 चेस्ट का princess cut blouse का cutting और stitching की वीडियो शेयर करूंगी। इसका cutting मैं लाइनिंग के फैब्रिक में करूंगी और ये इसका बैक पार्ट है। इसका design मैंने आपके साथ शेयर किया है, अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब ये बैक पार्ट को और मेन फैब्रिक को साइड पे रखना है और लाइनिंग के फैब्रिक को पहले पूरा खोल लेना है और इसको मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। तो ऊपर के तरफ का मेरा कपड़ा सीधा नहीं है, तो पहले मैं ऊपर के तरफ में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो ब्लाउज़ का लेंथ मैंने लिया है थर्टीन इंच, इसमें एक इंच प्लस है, तो ये रेडी होके ट्वेल्व इंच होगा। आप अपना, आपके जितना लेंथ रखना चाहते हैं उसमें एक इंच प्लस कर लीजिएगा। शोल्डर मैंने लिया है 5.5 इंच, आर्म होल लिया है 5.75 इंच। अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है। तो अभी मैं यहाँ पे बैक आर्म होल के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे आर्म होल को ड्रॉ करूँगी और प्रिंसेस कट ज्वाइन करने के बाद मैं फ्रंट आर्म होल को ड्रॉ करके उसको कट कर लूँगी। तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट, तो चेस्ट है मेरा 35 इंच, उसका फोर्थ पार्ट 8.75 इंच प्लस डेढ़ इंच मार्जिन। और वेस्ट के मार्किंग से पहले मैं टक्स पॉइंट को निकाल लूँगी। तो टक्स पॉइंट के लिए आपका जितना full bust है उसको फोर से डिवाइड कीजिए और उसमें आधा इंच प्लस कर लीजिए। तो मेरा 36 full bust है तो उसका fourth part nine inch plus half inch plus करके वो 9.5 इंच हुआ है। और इधर से full bust का दसवां भाग तो मैंने लिया है 3.6 और उसमें मैंने आधा इंच प्लस कर लिया है। तो इस तरह से करने से टक्स पॉइंट मिल जाएगा। और नीचे से साढ़े तीन इंच पे मार्क करके अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है। और पफ को प, अच्छा पफ आने के लिए मैं यहाँ पे 2.5 इंच का मार्जिन लेके मैं पफ को ड्रॉ करूँगी और डेढ़ इंच ऊपर पे मार्क करके इस तरह से पफ को ड्रॉ करना है नीचे के तरफ का, और ऊपर के तरफ का प्रिंसेस कट को इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। अब वे चेस्ट वेस्ट का फोर्थ पार्ट 7.75 इंच और ये जो डार्ट लिया है पफ के लिए तो इसके लिए 2.5 इंच प्लस करना है और प्लस डेढ़ इंच मार्जिन। अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है।
और प्रिंसेस कट को कट करने के बाद जॉइन करने के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए, तो इसलिए मैं यहाँ पे एक इंच मार्जिन यहाँ पे मैं प्लस कर ले रही हूँ। और यहाँ पे एक और एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब इसको एक बार मेज़रमेंट करके देखना है कि टक्स पॉइंट के बाद यहाँ पे कहाँ कितना आ रहा है। तो इस तरफ आ रहा है 4.25 इंच और इधर आ रहा है साढ़े तीन इंच। तो इस तरफ भी मैं 4.25 इंच मेज़रमेंट करके इस तरह से तिरछे मैं लाइन को ड्रॉ कर लूँगी। तो इससे जब टक्स पॉइंट से जब ज्वाइन करेंगे तो एकदम परफेक्ट ज्वाइन होगा। और इधर से आधा इंच इस तरह से करके तिरछे लाइन ड्रॉ करके इसी इसी तरह से कट कर लेना है। तो मैंने इसको कट कर लिया है। तो नीचे के साइड ये कट नहीं हुआ है तो इसको कट कर लेना है। अब मैं लाइनिंग के ऊपर नेक की कटिंग कर लूँगी। तो नेक की चौड़ाई मैंने लिया है 3.25 इंच और इसका लेंथ मैंने लिया है 6.5 इंच। और नीचे से साढ़े तीन इंच पे मार्क करके एक बॉक्स ड्रॉ कर लेना है। फ्रंट नेक में राउंड शेप रख रही हूँ। अब नेक को मैं कट कर लूँगी और यहाँ से point two five inch shoulder down कर कर रही हूँ। तो नेक के तरफ से शोल्डर डाउन करना है। अब इसको कट कर लेना है। अब लाइनिंग के फैब्रिक अब लाइनिंग के फैब्रिक को मेन फैब्रिक के ऊपर रखना है। तो इस तरह से रखना है, रख के ये दोनों को कट कर लेना है, ये दोनों पार्ट को। तो मैंने ये दोनों पार्ट को कट कर लिया है। अब मेन फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है और एकदम नेक के बराबर इसके ऊपर सिलाई लगा के इसको पीछे के तरफ पलट लेना है लाइनिंग को। और ये दोनों पार्ट के दोनों साइड को इस तरह से क्रॉस करके मार्क कर लेना है, क्योंकि ये दोनों दोनों ऑपोजिट साइड में इसको रखना है। और दोनों मेन फैब्रिक के रॉन्ग साइड के ऊपर लाइनिंग को रखना है। रख के इसको चारों तरफ से सिलाई करके अटैच कर लेना है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक निकला है उसको कट कर लेना है। तो नेक के ऊपर मैंने सिलाई लगा लिया है क्वार्टर इंच मार्जिन देके। अब नेक के चारों तरफ छोटे छोटे से कट लगाना है, लेकिन ध्यान रखना है कि सिलाई ना कटे।
अब लाइनिंग के फैब्रिक को पीछे की तरफ पलट लेना है। इसको सही से पलट के इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाना है। इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाना है और लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लेना है चारों तरफ से सिलाई करके। तो मैंने नेक के ऊपर टॉप स्टिच लगा लिया है और मेन फैब्रिक के साथ लाइनिंग को मैंने अटैच कर लिया है और इसके दोनों पार्ट को, दोनों साइड के दोनों पार्ट को भी मैंने सिलाई करके अटैच कर लिया है लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को। अब दोनों के दोनों साइड पे इस तरह से रखना है और ये जो डार्ट की जो टक्स पॉइंट के आँख है यहाँ से नीचे से सिलाई को स्टार्ट करना है और ये टक्स पॉइंट जहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, जिसका ये मेन पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट मिलना चाहिए। और जितना आप मार्जिन पे दबाना चाहते हैं उतना दबा के इसको सिलाई करना है। तो देखिए ऊपर के तरफ जब आएंगे तो ये छोटा बड़ा होगा, तो इसीलिए मैंने फ्रंट आर्महोल को पहले कट नहीं किया है। और इसका पफ देखिए कितना सुंदर इसका पफ आया है। तो ये कटिंग मैं बाद में करूँगी, तो पहले मैं इस साइड में को भी ज्वाइन कर लूँगी। इसका सिलाई भी नीचे से ही स्टार्ट करना है। तो इस तरह से इसको रखना है, रख के ये सिलाई को ऊपर तक ले जाना है। और ये टक्स पॉइंट के दोनों पॉइंट को जो है, ये एक सेंटर पे ये जहाँ पे मैंने टक्स पॉइंट के मार्किंग किया है वहाँ पे ये मिलना चाहिए। और ये सिलाई को ऊपर तक ले आना है। तो ये दोनों साइड में ही छोटा बड़ा हुआ है, तो पहले इसको सेंटर से अब इसको फोल्ड कर लेना है। इसको सही करने के लिए पहले इसको फोल्ड करके सही से फोल्ड कर लेना है। और यहाँ से साढ़े पाँच इंच पे एक मार्क करना है। और इस लाइन का, इस लाइन का सेंटर निकालना है और इसके आधा इंच भीतर पे एक मार्क करके फ्रंट आर्महोल को ड्रॉ करना है। और इधर से point seven five inch mark करके इस तरह से फ्रंट आर्महोल को ड्रॉ कर लेना है और इसको कट कर लेना है।
तो इसलिए पहले बैक आर्मोल को ड्रॉ करके प्रिंसेस कट ज्वाइन करने के बाद फ्रंट आर्मोल को कट करना है। और इसका पफ देखिए, पफ कितना सुंदर आया है। तो सेंटर से कट करने से पहले, आई हुक लगाने से पहले, तो पहले मैं नेक के ऊपर मैं ये गोल्डन कलर का लेस लगाऊंगी। ये लेस लगाने के बाद मैं इसको सेंटर से कट करूंगी। तो मैंने लेस को लगा लिया है और सेंटर से कट करने के पहले मैंने इसके दोनों साइड पे सिलाई लगा लिया है। तो ये सिलाई आप बाद में भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं पहले लगा लिया है तो इससे आसानी होगा। अब इसको सही से रखना है, रख के सेंटर से इसको कट कर लेना है। अब आप जिस तरफ आप आई लगाना चाहते हैं या हुक लगाना चाहते हैं, आप उस साइड इसको रख सकते हैं। तो मैं इस साइड हुक को लगाऊंगी। तो हुक पट्टी को लगाने के लिए 2.5 इंच चौड़ी लाइनिंग का फैब्रिक लेना है और इसको इस तरह से बढ़ा के रखना है और क्वार्टर इंच मार्जिन देके पहले इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। और फिर खोल लेना है। खोल के जितना फोल्डिंग के लिए रखना है रख के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके इसको इस तरह से फोल्ड करना है, करके इसके ऊपर प्रेस्टिच करना है। और फिर पूरा लाइनिंग को फैब्रिक को पूरा पीछे के तरफ पलट लेना है। पलट के इसके एक कॉर्नर पे टॉप स्टिच लगा लेना है। और इसके दूसरे साइड को भी हाथ से मैं इसको तुरपाई कर लूँगी इसके दूसरे साइड में। तो इस तरह से हुक पट्टी को बना लेना है। और आई पट्टी के लिए मैंने लाइनिंग का फैब्रिक और मेन फैब्रिक दोनों ही लिया है। इसका चौड़ाई है तीन इंच। तो इसको इस तरह से रखना है। रख के इस तरफ भी क्वार्टर इंच का मार्जिन देके पहले इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है और फिर इसको इस तरह से खोल लेना है। और इसके ऊपर भी जितना फोल्डिंग के लिए रखना है उतना रख के एक्स्ट्रा को कट करके इस तरह से एक बार फोल्ड करके इसके ऊपर एक बार सिलाई लगा लेना है। और फिर इसको एक बार फोल्ड करना है। फिर जहाँ पे मैंने पहले सिलाई किया है वहाँ पे इसको इस तरह से रखना है, रख के इसके चारों तरफ सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से आई पट्टी को बना लेना है।
अब कमर पट्टी, अब कमर पट्टी से कमर को भी फिनिश कर लेना है। तो इसलिए मैंने डेढ़ इंच चौड़ी स्ट्रेट पट्टी लिया है और इसको इस तरह से रखना है, थोड़ा सा बढ़ा के रखना है। और नीचे की तरफ आधा इंच का मार्जिन देके पहले इसके ऊपर सिलाई लगाना है। और फिर इसको खोलना है और इसको पीछे की तरफ फोल्ड करके अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है, करके इसके ऊपर प्रेस स्टिच करना है और फिर इसको पूरे पीछे के ले जाके डबल फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से कमर पट्टी से कमर को फिनिश सिलाई करके फिनिश कर लेना है। तो जिस तरह से मैंने एक साइड में किया है इसी तरह से मैं दूसरे साइड में भी सिलाई करके इसको फिनिश कर लूँगी। तो मैंने ये दोनों साइड को ही रेडी कर लिया है। तो देखिए कितना सुंदर आया है। अब बैक पार्ट को लेना है और बैक पार्ट को इसके ऊपर इस तरह से रख के शोल्डर को ज्वाइन कर लेना है, दोनों के शोल्डर को आधा इंच मार्जिन देके। अब स्लीव्स की कटिंग करना है। तो स्लीव्स के लिए फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है और स्लीव्स का लेंथ मैंने लिया है seven point two five inch और जितना आपका चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट लेना है। तो मेरा चेस्ट है थर्टी फाइव इंच, तो इसका फोर्थ पार्ट है eight point seven five inch, तो इतना ही इसका चौड़ाई लेना है और थ्री इंच नीचे जाना है और डेढ़ इंच मार्जिन पे पहले मार्क करना है। अभी ये मार्जिन से लेके यहाँ तक ये जितना आ रहा है यहाँ इसका सेंटर निकालना है। सेंटर निकाल के आधा इंच ऊपर मार्क करके तो इस तरह से बैक आर्मर को ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप बैक आर्मर को ड्रॉ कर सकते हैं। और स्लीव साउंड का आधा लेना है तो मैंने लिया है सिक्स इंच और प्लस डेढ़ इंच मार्जिन। अब इसको ज्वाइन कर लेना है और इसको कट कर लेना है और सेंटर पे एक कट लगाना है। तो इस तरह से आप एक बार स्लीव्स को बना के देखिएगा, कट करके देखिएगा। और फ्रंट आर्मोल को ड्रॉ करना है थोड़ा सा गहराई देके और इसके दोनों लेयर को इस तरह से रख के फ्रंट आर्मोल को कट कर लेना है। अब मेन फैब्रिक के ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रख के इसी तरह से कट कर लेना है।
अब मेन फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है और आधा इंच का मार्जिन देके यहाँ पे सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से आधा इंच का मार्जिन देके सिलाई लगा के लाइनिंग के फैब्रिक को पूरे पीछे की तरफ़ पलट लेना है। पलट के इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है और टॉप स्टिच लगाने के बाद लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लेना है और फिर मेन फैब्रिक का फ्रंट आर्महोल को कट करना है। तो मैंने इसी तरह से ही मैंने स्लीव्स को फिनिश कर लिया है, सिलाई करके, चारों तरफ़ से सिलाई करके इसको रेडी कर लिया है। अब मैं स्लीव्स के ऊपर ये गोल्डन कलर लेस को मैं दो बार, एक बार इस तरह से सिलाई करके फिर थोड़ा सा गैप देके फिर और एक बार लेस को अटैच कर लूँगी दो बार। तो मैंने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है और स्लीव्स के ऊपर मैंने लेस को अटैच कर लिया है। अब स्लीव्स को इस तरह से रखना है और सेंटर से सेंटर को मिला के फ्रंट को फ्रंट आर्म उसके साथ ज्वाइन कर लेना है। शुरू करके बैक आर्म तक ले जाके स्लीव्स को ज्वाइन कर लेना है। तो मैंने स्लीव्स को ज्वाइन कर लिया है। अब इसको पीछे की तरफ़ पलट लेना है और फिटिंग की मार्किंग करना है। तो इसको सही से सेट करके रखना है। तो आई पट्टी को छोड़ के मार्किंग करना है। तो वेस्ट है मेरा 7.75 इंच और चेस्ट है 8.75 इंच। अब ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन करना है और स्लीव्स है सिक्स इंच। अब यहाँ पे इसके ऊपर दो तीन बार सिलाई लगा लेना है और इस तरफ़ हुक पट्टी से लेके इसका मेज़रमेंट करना है। तो इस तरफ़ भी 8.75 इंच और वेस्ट की तरफ़ 7.75 इंच और स्लीव्स सिक्स इंच। अब ये तीनों पॉइंट को ज्वाइन करके यहाँ पे भी सिलाई लगा लेना है, यहाँ पे भी सिलाई लगा लेना है। तो मैंने देखिए फिटिंग कर लिया है और इसका पफ देखिए, सामने की तरफ़ देखिए और इसके पीछे की तरफ़ देखिए, ये बहुत ही सुंदर फिनिशिंग के साथ आया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.